गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट्स वंस अगें ऑनलाइन क्लास स्टुडेंट्स पर्स्ट फॉल ऑपन यौर कॉर्स बुक क्लास सेकेंड आपको कौन सी बुक उपन करनी है कॉर्स बुक यस्टरडे मैंने आपको होम असांडमेंट दिया था सबसे पहले लेट्स फाइंड सबसे पहले आप अपना होम असांडमेंट करेंगे पेज नंबर 19 पेज नंबर 19 ओपन किया इन यौर कॉर्स बुक चेक यौर होम बुक लैस्टराइब सेवन मैंने यह बताया था आपको कि पहले आपको एस्टिमेट करना है एस्यूम करना है कि कितनी टोफी हो सकती है दैन आपको काउंट करना है और एक्च्वल नंबर फाइंड आउट करना है तो एवाला मैंने आपको अंडस्टूर करवाया था यहां देखिए एवाले में हमने एस्टिमेट किया कि हमने एस्यूम किया कि यहां पे 30 टोफी होगी बट काउंट करने के बाद में हमें एक्च्व गैब एक्चुल अन्सर मारा कितना था 11 योड़ करने के बाद में एक्चुल उन्सर हमारा क्या आया ऐवन और सी वाले में हमने assume किया estimate किया कि यहां पर 27 टॉफी होगी बट count करने के बाद में हमें actual answer आया 28 उसके according D वाले में यहां देखिए actual answer सबका 34 आ रहा है now E actual answer सबका 10 आ रहा है हमने estimate भी 10 लगाया और answer भी हमारा 10 आया कभी-कभी estimate के according हमारे answer भी same आ सकते हैं now F estimate हमने 11 किया but actual count करने के बाद में answer मिला 10 now G estimate हमने किया 15 but counting करने के बाद में actual answer हमारा आया 16 H में estimate हमने 8 किया but actual answer हमारा क्या आया 10 students let's try 7 page number 19 will be completed now open page number 20 so students chapter first will be completed in your course book and practice book हमारा practice book और course book में chapter first complete हो चुका है now open page number 21 course book chapter 2 subtraction chapter का name क्या है subtraction subtraction मेंने आपको understood करवाये थे subtraction means क्या होता है minus कौंसा chapter start हो हमारा chapter second chapter second का name क्या है students subtraction ओके चुके चुप्टर का name क्या है subtraction और ये sign कौन सा या देखिए आपको सब्सक्राइब करवारे हूं सब्सक्राइब करवारे हूं सबसे पेले या ध्यान देंगे page number 21 open करना है सबको chapter 2 subtraction subtraction means क्या होता है let's begin मैंने आपको sign understood करवाया blackboard पे यहां देखिंगे let's begin में क्या बोल रहा है look at the picture and fill in the blanks to complete each short story यह जो short story है इसको में complete करना है picture को देखके ओकी तो first there were four monkeys swimming swinging on the tree यहां देखिए पेड़ पे four monkeys उचल रहे है now two fell down fell down मतलब two गिर गए है यहां देखिए पहले कितने मंगी थे how many monkeys are there one two three four but two fell down okay two fell down हो गए तो there are dash monkeys swinging on the tree तो tree पे कितने मंगी थे यहां देखिए two fell down हो गए है और two monkeys are left है ना उपर है ट्री पे swinging है तो यहां पर आंसर हमारा क्या रहेगा तू मैं आपको अगेन अंडिस्टूट करवा रही हूं यहां देखिए there were four monkeys swinging on the tree four monkeys पहले यहां पर जूल रहे थे then two fell down two fell down two गिर गए नीचे तो how many monkeys are left in the swimming on tree तो यहां पर देखिए त्री पे कितने monkeys are left है तू तो हमारा answer क्या आया तू अब यहां देखिएंगे now second there were eight mangos on the tree now tree पे कितने mangos थे पहले eight mangos now only five are left now only five are left पहले कितने mangos थे eight यहां देखिएंगे पहले eight mangos थे उसमें से three यार उसमें क्या बोल रहा है क्या asking कर रहा है now only five are left कि ट्री पे only five mangos बचे हैं पहले कितने mangos थे eight mangos थे बट अब कितने है five तो कितने fell down हो गए तो यहां count करेंगे मतलब कितने नीचे गिल गए mangos तो हम count करेंगे one two three okay तो answer हमारा क्या आएगा यहां पर हम क्या right करेंगे three मैं आपको blackboard पे अंडर्स्टूट करवा रही हूं यहां देखिंगे लूक किया सबसे पहले यह जो ट्री है यह मैंगों कितने देखिंगे करी बारा दाएगा पर जसे एक कितने पुर्संदद़ जो जढगे हैं कितने बारा आवएगा लूक कितने एक उरा ऊका पको blackboard कितने हम अंपको तो ऊपको बारा कितने देखिंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 3 पे, mango कितने पहले, 8 पे बट उसमें से, क्या कास्किंग कर रहा है कि 5 mangoes are left कि 5 mangoes only left है कि 3 पे only 5 mangoes है 1, 2, 3, 4, 5 यह left है कितने पेल डाउन होगे, यहां पे देखिए 1, 2, 3 1, 2, 3 तो answer हमारे के आया 3 mangoes are left तो हम answer क्या fill करेंगे 3 fill करेंगे सब fill किया सबने Now next There were 3 deer in the picture यहां देखिएंगे 3 deer in the picture All of them run away How many can you spot in the picture यहां पे देखिएंगे आपको 1 भी deer दिख रहा है क्या No Nobody else यहां पे there were 3 deer in the pictures इस picture में 3 deer थे But All of them ran away सारे के सारे बाग गए How many can you spot in the picture आपको दिख रहा है यहां पे deer Nobody ना तो answer क्या आएगा Zero Because 3 minus 3 Zero इसमें answer क्या fill करेंगे आप Zero Fill किया सबने Page number 21 will be completed Students Page number 22 open करेंगे सब यहां देखेंगे Let's find out Subtracting once हमें once को subtract करना है Counting backward using the number line Backward counting according number line के according जैसे मैंने आपको addition अंडूस्टूट करवाया था उसी के according आपको subtraction करने है तो यहां सबसे पहले देखेंगे 10 फिर sign किसका है Sign of minus subtraction Less than Now 10 minus 3 तो यहां देखेंगे आपको number line के according subtraction करना है तो सबसे पहले 10 कहां पर है यहां पर 10 है Then 10 में से minus कितना करना है 3 तो यहां देखेंगे हम यहां 10 से start करेंगे 1 2 3 3 पर हमें stop होना है अब हम उसके down का digit Check करेंगे कि down का digit क्या write किया हुआ है 7 तो 10 minus 3 Answer is 7 Write किया सपने Now next Example is Drawing a pictures How many balls are there Let's count 1 2 3 4 5 6 7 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 4 4 2 3 4 4 How balls are left? Let's count 1 2 3 To answer is 3 Okay students आपको understood हो गया? Now let's try 1 Count and write आपको count करना है And write करना है But sign किसका है? Addition का है? कि subtraction का है? Subtraction का तो मतलब हमें less than मतलब कम करना है Add नहीं करना है A वाले में क्या asking कर रहा है? 1 2 3 4 5 6 7 7 7 ducks हैं यहाँ पे तो 7 में से कितने minus करने हैं आपको? 1 तो हमने 1 को cut कर दिया Then how are left? 1 2 3 4 5 6 तो answer is 6 Now B 1s है Only 1 digit है ना 1s को आपको करना यहाँ देखिए सबसे पहले 5 है How many ducks are there? 5 1 2 3 4 5 Now sign is minus 5 minus 4 तो हमें 5 में से minus 4 करने हैं 4 कम करने हैं तो यहाँ पे 5 ducks हैं तो हमें cut कितने करने हैं? 4 Now cut 4 1 2 3 4 How ducks are left? Only 1 Answer is 1 Page number 22 will be completed Today's your home assignment is C and D Page number 23 Your home assignment is C and D Page number 23 Class second प्रोप्रो में